बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Hawks Info. Friends, इस दुनिया में एनिमल्स की लाखों वैरायटीज़ पाई जाती हैं और इनमें से बहुत सी क्रिएचर्स ऐसे भी हैं जो अभी तक डिस्कवर नहीं हुई। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में ऐसे भी कुछ जानवर पैदा किए जिनको देखना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही एट Invisible Animals के बारे में बताऊंगी। So let's begin. Subscribe to Hawks Info and tap the bell icon to get latest updates on our new videos. Number 1, Oak Leaf Butterfly. Friends, आपने बहुत सी खूबसूरत बटरफ्लाइज तो देखी ही होंगी, लेकिन आपने इस यूनिक और ऑलमोस्ट इनविजिबल बटरफ्लाई को पहले कभी नहीं देखा होगा। पहली बार देखने पर यह दरख्त के एक सूखे हुए पत्ते की तरह लगती है, लेकिन दरअसल ये एक रेयर और ब्यूटीफुल बटरफ्लाई है। ये नेपाल, चाइना, भूटान, ताइवान, थाईलैंड और इंडिया में पाई जाती है। जंगल में इस बटरफ्लाई को ढूंढ पाना तकरीबन इम्पॉसिबल है, क्योंकि शायद इसके लिए आपको जंगल के दरख्त का हर पत्ता देखना होगा। Number 2, Pygmy Seahorse. Friends, समंदर की तमाम छोटी क्रिएचर्स के लिए सरवाइव कर पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि कोई भी बड़ा जानवर इन्हें आसानी से शिकार बना सकता है। पिग्मी ऐसा ही एक टाइनी सी क्रिएचर है जिसका साइज 2 सेंटीमीटर्स होता है। ये इंडोनेशिया, जापान और नॉर्थ अफ्रीका में पाए जाते हैं। ये समंदर में 10 से 40 मीटर गहराई में मौजूद होते हैं। पिग्मी अपनी पूरी लाइफ सी प्लांट्स पर गुजारता है। ये अपनी बॉडी का कलर और शेप बिल्कुल सी प्लांट्स की तरह कर लेते हैं और इसीलिए इनको देख पाना दूसरे समुद्री जानवरों और इवन इंसानों के लिए भी तकरीबन इम्पॉसिबल है। Number 3, Mossy frogs. Friends, आपने मोसी प्लांट्स के बारे में तो सुना होगा। ये प्लांट्स हर पानी वाली जगह पर पाए जाते हैं। Mossy Frog को ये नाम इन्हीं प्लांट्स की वजह से मिला है, क्योंकि ये इन प्लांट्स पर बिल्कुल भी नजर नहीं आता। ये फ्रॉग ज्यादातर वियतनाम में पाया जाता है। इसके अलावा भी बहुत से जंगलों और दूसरी वेट प्लेसेस को ये फ्रॉग अपनी यूनिक स्किन की वजह से हाइड आउट के तौर पर इस्तेमाल करता है। इनका साइज 8 टू 10 सेंटीमीटर्स तक होता है और ये ज़्यादातर इंसेक्ट्स का शिकार करते हैं। ये वाकई एक यूनिक मॉस लाइक क्रिएचर है। Number 4, Leptocephalus. Friends, समंदर में ऐसे क्रिएचर्स भी पाए जाते हैं जो बिल्कुल इनविजिबल होते हैं। ऐसी एक फिश Leptocephalus है जो कि ईल मछली की ट्रांसपेरेंट लार्वल स्टेज है। इमेच्योर एज में ये फिश बिल्कुल इनविजिबल हो जाती है और अमेजिंग बात तो ये है कि इनकी अपर बॉडी और ऑर्गन्स भी बिल्कुल नजर नहीं आते। इस तरह ये दूसरे बड़े जानवरों और फिशेस से महफूज रहती है। बड़ी होने पर यह वापस अपनी असली कंडीशंस में आ जाती हैं। Number 5, Leaf Insect. Friends, एक Leaf Insect को देख पाना वाकई एक मुश्किल टास्क है। ये क्रिएचर बहुत कम मूव करता है और इन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे ये दरख्त का एक गिरा हुआ पत्ता हो। एक्चुअली Leaf Insects बहुत से जंगली जानवर और परिंदों का फेवरेट फूड है, इसीलिए इसे अपनी जिंदगी बचाने के लिए ऐसा करना पड़ता है। ये बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होते और किसी दरख्त पर तो ये बिल्कुल इनविजिबल लगते हैं।
Number six, octopi. Friends, octopus समंदर की एक ऐसी क्रिएचर है जिसमें तीन दिल मौजूद होते हैं। इसे समंदर का सबसे इंटेलिजेंट और ख़तरनाक क्रिएचर भी माना जाता है। खतरा महसूस होने पर ये Octopi अपना कलर बहुत तेज़ी से बदल लेते हैं और अपनी प्रोटेक्शन के लिए किसी भी सरफेस का कलर इख्तियार कर लेते हैं। इनमें डिफरेंट पिगमेंट्स मौजूद होते हैं जिसकी मदद से ये बड़ी आसानी से अपना कलर चेंज करके इनविजिबल हो जाते हैं। ये बिल्कुल एक कैमिलियन की तरह है। खतरे की सूरत में ये कम्प्लीटली वाइट कलर के हो जाते हैं, जबकि गुस्से में इनकी बॉडी कम्प्लीटली रेड कलर की हो जाती है। बायोलॉजिस्ट का कहना है कि Octopi ख्वाब भी देखते हैं क्योंकि सोते हुए भी ये अपना कलर चेंज करते हैं। Number seven, decorator crabs. Friends, इस क्रैब को स्पाइडर Decorator Crab भी कहा जाता है। ये Australia, Victoria, Tasmania, California, Philippines, Thailand और इंडोनेशिया में भी पाया जाता है। बायोलॉजिस्ट के मुताबिक ये क्रैब बहुत से समुद्री जानवरों का फेवरेट फूड है और इससे बचने के लिए इनक्रेडिबल हिडन टेक्निक्स रखता है। इसकी बॉडी पर छोटे छोटे हार्ड स्पाइक्स और बार्ब्स बने होते हैं और किसी भी सी प्लांट से टच होने पर ये चंद सेकंड्स में बिल्कुल इसी प्लांट की तरह हो जाते हैं। सी प्लांट्स, कोरल रीफ और सी फ्लोर पर ये क्रैब बिल्कुल इनविजिबल लगते हैं। Number eight, mossy leaf tailed gecko. Friends, Madagascar के जंगलात में बहुत सी अजीब क्रिएचर्स पाई जाती हैं, लेकिन मोसी लीफ इन सबसे ज़्यादा यूनिक है। इनकी बॉडी और इवन के आईज भी बिल्कुल एक दरख्त की शाख की तरह लगती हैं और इसी वजह से ये इनक्रेडिबल हिडन क्वालिटीज रखता है। इसकी बॉडी 20 सेंटीमीटर तक लंबी हो सकती है। किसी दरख्त की शाख पर इसको ढूंढ पाना रियली काफ़ी मुश्किल होगा। सो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और ऐसी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए Hawks Info को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस सबसे पहले मिलती रहें। Till next time, ALLAH HAFIZ.